आयर्वेद में अनीक क्रंथों में बताया गया है कि गुड यानी जागरी खाने के कितने चब्रदस फायदे होते हैं, पर गुड खाने से हमारे शरीर को पूरी तरह से लाग तब भी मिलता है जब हमें इसे खाने का सही तरीका और सही समय पता हो. गुड गुणों का भंडार है, यह एक ऐसी गुणकारी आशर है जिसका उप्योग लगबख सभी करते हैं, इसका रंग हलके पीले से लेकर डार्क ब्राउन कलर का होता है और इसकी ताक्सीर कर्म होती है, इसलिए जद्यों के मासम में इसका सेवन करने से हमें और भी ज़्या पूर माता में होता है, इसके साथ इसमें विटामिन A, विटामिन B और कार्भो हाइडरेट जैसे पोशक तत्रों भी पाय जाते हैं, इसलिए नियामी तुप से गुड का सेवन करने से कई इंकम भीर बिमारियां होने से बचा जा सकता है, तो जानते हैं गुड हमारे लिए गुड हमारे शरीर से हानिकार या टॉक्सिंस को बाहर निकाल कर हमारी बाड़ी को डिटॉक्स करता है, अगर आपको ज्यादा दर कब्स की समस्या रहती है, तो गुड का नियामित रूप से सेवन करें, इससे कब्स की समस्या तुप होगी, गुड में कैल्शियम, की समस्या में अराम होता है, अगर आपको एक्नी की प्रॉब्लम है, तो आपको गुड का सेवन जरूर करना चाहिए, गुड हमारे ब्लड से हानिकार टॉक्सिंस को बाहर कर हमारी तुच्छा को साफ रखता है, इसलिए इससे ब्लड प्यूरिफायर भी कहते हैं, और हमारी तुच्छा तब ही चमकदान होगी, जब हमारा ब्लड सही तरह से प्यॉरिफाय हो, इसके अलावा गुड हमारी स्किन को टाइट कर जूरियां यानि रिंकल सर्णे में भी मदद करता है, और तुच्छा को सहत मन बनाए रखता है, इसके अलावा गुड की तासिर गरम होती है, जिसके वज़े से सर्दी खांसी चुखाम और खास्त होसे कफ में राहत देता है, इसके साथ साथ ये इमिनिटी बढ़ाने में भी मदद करता है, अस्तमा के इलाज में भी गुड काफी फायदे मन होता है, गुड में एंटी अलर्जिक प्रॉपटीज होती है, तो अग हमें भी आपको गुड का सेवन करना चाहिए, क्योंकि गुड में आयरन भनपूर माता में पाया चाता है, और इसका रेगुलर सेवन करने से ये आपके लिए फायदे मन साबित होगा, जिन महिलाओं ये लड़कियों को पीरेट के दौरान पेट में दर्ज की शिकायत रहत है, गुड खाने का हमें पुरी तरसे लाग तबी होता है, जब हम इसके खाने का सही समय पता हो, सही तरीका पता हो, तो वैसे तो आप गुड का सेवन दिन भर में किसी भी वक्त कर सकते हैं, पर अगर आप गुड सुबे काली पेट खाते हैं, तो ये आपके लिए और भी ज्यादा फायते मंद होगा, गुड की तासीर गरम होती है, इसलिए आप पानी के साथ घोल कर इसे पीते हैं, तो ये आपके शरीर को थंड़क देता है, गरम नहीं करता, असल में सुबे सुबे हमारा digestive system काफी ज्यादा acidic होता है, जिसके कारण हमारे blood के अंदर acidic content की मातना बढ़ जाती है, और अगर हमारे शरीर में blood जादा acidic हो जाता है, तो कई बिमारिया होने के chances बढ़ जाते हैं, इसलिए अगर आप रोज सुबे खाली पेट good खाते हैं, तो ये हमारे blood को alkaline करने में मदद करता है, क्योंकि good alkaline nature का होता है, अगर आप सुबे खाली पेट एक तुकड़ा गुड़ खाने के बाद उपर से एक गिलास गुणगुणा पानी पी लें, तो इससे आपके जोड़ों में दरत की शिकायत दूर होगी, इसके अलावा आप सुबे खाली पेट गुड़ की चाय भी पी सकते हैं, इसके लिए आप एक बतन में दो कप पानी डाल दें और फिर उसमें एक छोटा सा गुड़ का टुकड़ा डाल दें, फिर एक चमर जीरा डाल दें और अब इस पानी को इतना उबाले कि पानी एक कब जितना हो जाए, फिर इसे चांकर अराम से चाय की तरह सिप सिप करके पियें, ये आपके लिए बहाफिर फाइवे इससे आप मौर्निंग में वर्काउट के एक घंडा पहले या फिर वर्काउट के एक घंडे के बार भी खा सकते हैं, इससे ना सिर्फ आपका पाचन तंतर मजबूत होगा, बलकि इससे आपके शरीम में दिन भर एनरजजी बनी रहती है, और ये कब्स की प्रॉब्लम को भ थोड़ा सा गुड़ खाएं तो इससे खाना असानी से हस्म होगा, और अगर आपको गुड़ खाना इस तरह से पसंद नहीं है, तो आप गुड़ की बनी चिक्की, गुड़ से बनी लड़ो या फिर गुड़ से बना हल्वा भी खा सकते हैं, ये भी आपके लिए हेल्थी ह या फिर आप चाहें तो गुड़ की रोटी भी खा सकते हैं, और अगर आपको रैस्पिरेटरी प्राब्लम हो या फिर गठ्या रोग हो तो आप छोटे से गुड़ के टुकड़े में थोड़ी सी सौंट डाल कर खाएं, तो इससे आपको काफी अराम होगा, अगर आप रात हैं, यानि डार्क ब्राउन रंग का गुड़ खाएंगे, उतना ही आपके शरीर के लिए फायते मन्द है, और अगर आप सफेद या फिर प्री रंग का गुड़ खाते हैं, तो इससे आपको अलर्जी जैसे सर्थी खांसी जुखाम जैसी समस्याइन हो सकती हैं, तो दिन भ आपता में गुड़ का सेवन करना हमारे शरीर के लिए नुकसान दे हो सकता है, पर अगर आप किसी पॉल्यूशन वाली जगे में रहते हैं, या फिर आपको ज्यादा तर कफ की शिकायत है, या फिर आपको कोई रैस्पिरेटरी प्राबलम है, तो आप इसके खाने के क्वा मासम में खाना चाहिए, गेवल गर्मियों में खाने की क्वाइंटिटी काम कर देनी चाहिए, और हर किसी के शरीर की तासीर अलग होती है, इसलिए किन लोगों को गुड़ का सेवन नहीं करना चाहिए, जिनके शरीर में किसी भी प्रकार की सूजन हो, उन्हें गुड़ का स सेववन नहीं करना चाहिएए क्योंकि गुड में सुक्रोज की अच्छी मात्रा होती है और इससे उनकी rush trouble और बढ़ सकती है इसके अलावर डैयबेटिक patient को गुड़ का अधिक मात्रा में सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे blood में sugar की मात्रा बढ़ जाती है और उनकी problem बढ़ सकती है जिन लोगों को ulcerative colitis की problem हूँ उन्हें भी गुड़ खाने से बल्हेज करना चाहिए किसी भी चीज का सेवन अगर हम जरूर से ज़्यादा मात्रा में करते हैं तो वो हमारे श्रीपी पाइदे की जगे नुकसान पहुचाता है इसलिए अगर आप गुड़ का सेवन अधिक मात्रा में करते हैं तो इससे आपको उल्टी, सिर्दर्द और पेट खराब होने जैसी समस्याइं हो सकती है इसके अलावा अगर आप गर्मियों के मात्रा में गुड़ का सेवन करते हैं तो इससे नाग से खुन आने की प्राब्लम हो सकती है इसलिए गुड़ का सेवन सही मात्रा में करें ताकि आप इसका भरपुर लाब उठा सकें वैसे तो गुड का 7 सदी चीज़ों के साथ कर सकते हैं पर मुली के साथ इससे ना खाएं क्योंकि इस से आपको स्किंटेज हो सकता है और अगर आप ना विछ खाते हैं तो आयरुवेत के अमसार गुड के साथ फिश का 7 नहीं करना चाहिए यानि की फिश खाने के बाद तो फ्रेंड्स ये थी विस्त जानकारी गुड़ के फाइदों के बारे में और किस तरह से इसको खाना चाहिए क्या साव खानेया रखनी चाहिए तो आप भी डेली यूटीम में गुड़ खाएं और इसका फाइदा उठाएं